शरीर में मन तथा कर्म एवं वाणी में ध्यान मुद्रा से आकर अंतर में झाँक कर देखना। आत्मदर्शन नामक ग्रंथ में सदगुरुदेव भगवान ने ज्ञान कांड सूत्र नंबर छठे में समझाया है। देहाय संयम स्थापयम मनसा वाचम स्थापया ध्यानया। देहाय यानी कि देह में स्थाप्य यानी कि स्थापित करके वाचाम वाणी। व्याख्या में सदगुरुदेव भगवान ने छठे सूत्र में समझाया है, साधक को चाहिए कि शरीर में ही स्वयं को धारण करे और अपने को पवित्र करके साधक ब्रह्मचर्य का पालन करे। सत्य भाषण का व्रत धारण कर एक दूसरे को प्रेम से बोलकर अपना आचरण बनावे। शरीर से इसका प्रधान मन है, इस मन को अपने में स्थित करके साधना को करे। इस प्रकार की गई साधना साधक की ध्यान स्थिति बनाने में अत्यंत महत्वपूर्ण होगी। इसलिए मन से, वाणी से और संयम रखकर साधना को करें। जैसे नाभि में जो चक्र है उसमें शरीर को सारी नाड़ियाँ गुथी हुई हैं, उसमें संयम करके करने से शरीर के व्यूह व्यूह का ज्ञान होता है कि शरीर कैसे बना और कौन कौन सी धातुओं से बना। तथा ऊपर वक्षस्थल में यदि साधक स्वयं करे तो वही कछुए के आकार की नाड़ी है। साधक का चित्त तथा शरीर दोनों स्थिर हो जाते हैं और उसमें भी ऊपर यदि साधक स्वयं करे जहाँ कंठ है वहाँ ध्यान का स्वयं करने से जीव अपने स्वरूप को जान लेता है तथा भूख प्यास से रहित हो जाता है। जिह्वा के ऊपर का कपाल में ऊपर को जो छिद्र गया है उसे ब्रह्मांड कहते हैं। उसमें संयम करने से साधक संसार सागर से उठकर स्वर्गलोक तक विचरने वाली सिद्धि लोगों के लोगों के दर्शन होते हैं, क्योंकि ब्रह्मांड में बयान प्राण विचरण करता है, उसमें सूक्ष्मता एवं हल्कापन हो जाता है।